kawna devta ke garhal sawarl हऊ, हमरे खातिर जमी पर उतारल हऊ, तोहर अखिया बा कइले दीवाना, बारू अनमोल ऐसन खजाना, तोहर जोरा न दोसर जनाना ए जाना, बारू अनमोल ऐसन खजाना। khesari lal yadav का एक Superhit गीत जो शायद khesari lal yadav के सबसे ज्यादा सुने गए गीतों में से एक है और इतना कमाल है कि आप खुद को इस गाने को सुनने से रोक नहीं पाएंगे। मैं दावे के साथ ये बात कह सकता हूं कि आप सबने कम से कम दो से चार बार तो इस गाने को जरूर सुना होगा। ये गाना है ही इतना शानदार कि इसका हिट होना एकदम तय था। khesari lal yadav के द्वारा गाया गया मेरे सबसे पसंदीदा गीतों में से ये गीत सबसे ऊपर है और मुझे लगता है कि आप सबका भी पसंदीदा होगा। तो हमने सोचा कि जब हमारे पास इतना बढ़िया गीत मौजूद है तो क्यों ना हमारे आज के विशेष कार्यक्रम एवरग्रीन भोजपुरी में इस गाने की बात हो। तो आइए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है और आप जनता जंक्शन के विशेष कार्यक्रम एवरग्रीन भोजपुरी को देख रहे हैं। और आज हम चर्चा करेंगे भोजपुरी के आज के दौर का एक बेहद Superhit गीत kawna devta ke garhal sawarl हऊ के बारे में। इस गीत को आए हुए लगभग छह से सात साल हो चुके हैं, लेकिन आज भी ये गीत आजकल का लगता है। इसके पीछे का कारण है कि ये गीत इतना बढ़िया है और इतना ज्यादा सुना जाता है कि हर दो चार दिन पे ये गीत एक बार कान में जरूर सुनाई दे जाता है और इसलिए इस गीत को सुनकर कभी लगता ही नहीं है कि ये गीत इतना पुराना हो सकता है। इस गाने को गाया है khesari lal yadav ने और लिखा है श्याम देहाती ने। ये गाना khesari lal yadav के एक Superhit Film मेहंदी लगा के रखना की है और इस गाने में प्रेमी अपनी प्रेमिका की तारीफ कर रहा है और गाने की शुरुआत होती है, kawna devta ke garhal sawarl हऊ, हमरे खातिर जमी पर उतारल हऊ, तोहर अखिया बा कइले दीवाना, बारू अनमोल ऐसन खजाना, तोहर जोरा न दोसर जनाना ए जाना, बारू अनमोल ऐसन खजाना। और फिर प्रेमी इस गाने के माध्यम से कहता है कि तुम इतनी खूबसूरत हो कि तुम्हारे जैसा कोई और है ही नहीं। प्रेम का एक बेहद खूबसूरत गीत और ऐसा भोजपुरी गीत जो आप अपने घर में अपने परिवार के साथ बैठकर इस गाने का आनंद ले सकते हैं। इस गाने के माध्यम से khesari lal yadav आपके दिल पर छा जाएंगे। khesari lal yadav के साथ इस गाने में दिखाई देती हैं kajal raghwani और यकीन मानिए ये गाना इस तरीके से फिल्माया गया है कि सुनने और देखने वालों को आनंद आ जाएगा और इसलिए ही शायद ये गाना इतना Superhit है। इस गाने को worldwide records Bhojpuri के Youtube चैनल पर रिलीज किया गया है और उनके सिर्फ एक चैनल पर ही इस गाने को अब तक 119 मिलियन से अधिक बार देखा जा चुका है और उसके अलावा कई चैनलों पर भी इस गाने को सुना जा सकता है। और इतने लोगों के द्वारा इस गाने को सुना जाना इस बात का सबूत है कि भोजपुरी के अच्छे गीतों को लोग आज भी खूब सुनते हैं। और फिर कोई जब ये कहता है कि लोग अश्लील गीतों को सुनते हैं इसलिए गाया जाता है, तो मुझे बहुत दुख होता है। भोजपुरी के ऐसे गीत हैं जिनके पास ऐसा रिकॉर्ड मौजूद है और इसलिए ये बयान बिल्कुल गलत है कि लोग अश्लील गाने सुनते हैं। खैर, khesari lal yadav कई बार इस बात को सिद्ध कर चुके हैं कि उनमें कितनी क्षमता है और ये गीत भी उनकी क्षमता का प्रमाण है।
khesari lal yadav को भले ही आप बहुत अच्छा गायक नहीं मानते हो, लेकिन khesari lal yadav का कई गाना उनको गायक सिद्ध करने के लिए काफी है और उनमें से सबसे ऊपर ये गीत है। आज भी लोग अच्छे गीतों को ही ऐसी उपलब्धि दिलाते हैं कि वो पूरी दुनिया में छा जाती है। भोजपुरी में ऐसे गीत ही भोजपुरी की असली पहचान है और मुझे लगता है कि भोजपुरी की ऐसी ही गीतों के लिए जाना जाना चाहिए, न कि पवन सिंह के उस गीत के लिए जिसमें किसी महिला के अंग वस्त्र में प्राण अटकने की बात की जाती है। अब आपको कौन सा भोजपुरी पसंद है ये तय आपको करना है, लेकिन एक बात याद रखिएगा कि आप जो भोजपुरी सुन रहे हैं वो सिर्फ आपको ही नहीं, आपके घर को, आपके परिवेश को, आपके समाज को और सबसे अधिक आपके चरित्र को रिप्रेजेंट कर रहा है। बाकी अगर आपके पास कोई गीत हो जिसे हम जनता जंक्शन के इस विशेष सेगमेंट भोजपुरी एवरग्रीन में शामिल कर सके तो कमेंट के माध्यम से उस गाने का नाम या लिंक जरूर भेज दीजिएगा। बाकी देखते और सुनते रहिए भोजपुरी एवरग्रीन। कैमरे के पीछे हैं विशाल। बहुत बहुत धन्यवाद।